जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel goal Indian army में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि NDA का एग्ज़ाम बहुत ही नज़दीक आ चुका है, तो ऐसे में सभी कैंडिडेट हमसे पूछ रहे हैं कि सर NDA के एग्ज़ाम में इस बार कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने हैं ताकि हमें NDA के एग्ज़ाम वाले दिन कोई भी दिक्कत ना हो और हम अपना एग्ज़ाम बहुत ही अच्छे से देकर चले आएँ। तो दोस्तों, इस वीडियो में आज मैं आपको बताने वाला हूं कि NDA के एग्ज़ाम वाले दिन आपको वहां पर एग्ज़ाम सेंटर पर कौन-कौन से Document लेकर जाने हैं। आज मैं यहाँ पर आपको दो चीज़ें बताऊंगा। पहले Document वो बताऊंगा जो बिल्कुल कंपलसरी हैं, जिनको ले जाना बहुत ही ज़रूरी है, उसके बिना आपकी एंट्री वहाँ पर नहीं होगी। और दूसरा मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी सेफ्टी के लिए एक्स्ट्रा ले जा सकते हैं, जहां पर कभी भी इमरजेंसी में आपको उनकी ज़रूरत पड़ सकती है। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप एक बार ज़रूर देखिएगा अगर आप NDA का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो। तो चलिए साथियों, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा वे Document जो आपको कंपलसरी लेकर जाने हैं। साथियों, यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको पहला Document बताऊंगा जो कि आप सभी को पता ही है, वो होता है आपका एडमिट कार्ड। आपको अपने एडमिट कार्ड का कलर प्रिंट करवाना है और वो अपना रख लेना है। दूसरा Document आपका है यहाँ पर फ़ोटो। दोस्तों, आपके पास दो फ़ोटो ज़रूर होने चाहिए। फ़ोटो वही होने चाहिए जो फॉर्म में आपने फिल करते टाइम वहाँ पर दिए होंगे। तो जो फॉर्म फिल करते टाइम आपने फ़ोटो दिया है, यानी कि जैसा फ़ोटो आपके एडमिट कार्ड में है वैसा ही फ़ोटो आपको वहाँ पर लेकर जाना है। मिनिमम दो फ़ोटो आपके पास होने ही चाहिए। इसके साथ ही दोस्तों, यहाँ पर तीसरा Document आ जाता है आपकी आईडी प्रूफ। आपके पास एक आईडी प्रूफ जरूर होनी चाहिए। आपकी आईडी प्रूफ में आप अपना आधार कार्ड ले जा सकते हैं। आधार कार्ड वहाँ पर सबसे पहले मांगते हैं, अगर वो नहीं है तो आप अपना पैन कार्ड ले जा सकते हैं या ड्राइविंग लाइसेंस। मेनली तो वहाँ पर सबसे पहले आपका आधार कार्ड ही मांगा जाता है। तो तीन Document आपकी सबसे इम्पोर्टेंट वहाँ पर होते हैं, आपका एडमिट कार्ड, आपके पास दो फोटो, इसके साथ ही आपका आधार कार्ड। ये तीन चीज़ें वहाँ पर मांगी जाती हैं कंपलसरी। तो साथियों, अब मैं वो Document आपको बताऊंगा जिसकी वहाँ पर आपको एग्ज़ाम सेंटर पर ज़रूरत पड़ जाती है, क्योंकि कई बार क्या होता है, कोई मिस्टेक हो जाती है, आपके नाम में मिस्टेक हो जाती है, आपका नाम अलग होता है या फादर का नेम, एक भी वर्ड या एक भी अक्षर अगर चेंजेस होता है आपके एडमिट कार्ड और आधार कार्ड में, तो वहाँ पर आपकी दूसरी आईडी मांगी जाती है जिसको कहते हैं टेंथ की ओरिजिनल मार्कशीट। तो इसलिए दोस्तों, टेंथ की ओरिजिनल मार्कशीट भी आपको लेकर जानी है। वो इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन बैकअप में अपनी सेफ्टी के लिए वो आपको लेकर जाना है ताकि आपको बाद में वहाँ पर कोई भी दिक्कत ना हो। क्योंकि अगर कोई भी मिस्टेक वहाँ पर होती है और आपसे तुरंत वहाँ पर टेंथ की ओरिजिनल मार्कशीट मांग ली जाए तो वहाँ पर एग्ज़ाम सेंटर पर तुरंत के तुरंत कोई भी नहीं ला सकता और फिर आपको एग्ज़ाम देने में बहुत दिक्कत आती है। कई बार कैंडिडेट का एग्ज़ाम भी छूट जाता है। तो इसलिए ध्यान रखना, टेंथ की मार्कशीट भी लेकर जाना आप। और हाँ, एक चीज़ यहाँ पर मैं आपको और बता दूं, जब आप अपना एडमिट कार्ड निकलवाने जाएंगे तो उसके साथ एक कोविड का सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म भी आपको मिलेगा, तो वो भी आपको लेकर जाना है। एडमिट कार्ड के साथ कोविड का सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म भी आपको वहाँ पर निकलवा कर ले जाना है, ये भी इंपॉर्टेंट वहाँ पर होता है। तो ये चीज़ें आपको लेकर जानी है, अपना एडमिट कार्ड, अपना कोविड का सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म, दो फोटो और इसके साथ ही आधार कार्ड। और अपनी सेफ्टी के लिए आप टेंथ की ओरिजिनल मार्कशीट लेकर जा सकते हैं। ये Document आपको लेकर जाना है, इसके अलावा कोई भी Document वहाँ पर आपको नहीं लेकर जाने होते। तो दोस्तों उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को सभी जगह लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाएं। तो दोस्तों फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम।